एपिसोड नंबर 19 की स्टार्टिंग होती है और किनलुआई मन में कह रही होती है, अब मैं इसका क्या करूं? अभी हायन अंदर आते हुए कहती है, मैडम आपने मिस्टर ली से झगड़ा किया? फिर किनलुआई उसे देखकर कहती है, हायन तुम यहाँ क्यों आई हो? फिर हायन कहती है, मैडम मुझे लगता है कि आपका मिजाज ठीक नहीं है, मैंने मिस्टर ली को आज तक इतने गुस्से में कभी नहीं देखा। फिर किनलुआई उससे कहती है, मेरा मिजाज अच्छा है और इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। फिर हायन कहती है, ये मत कहो कि मैंने तुम्हें चेतावनी नहीं दी थी और मिस्टर ली के पास बहुत सारी लड़कियां हैं और वो एकदम शुद्ध और चुलबुले किस्म के इंसान हैं और उनके पास हर प्रकार की लड़कियां हैं। ये कहकर वो हंसने लगती है। फिर किनलुआई उससे कहती है, तो क्या हुआ? फिर हायन कहती है, कुछ महिलाएं जो सिर्फ अपने बारे में सोचती है और मिस्टर ली के दिल के साथ खेलती है, उन सभी को घर से धक्के मार कर बाहर निकाल दिया गया और उन्हें कभी बख्शा नहीं गया। फिर किनलुआई कहती है, हायन ऐसा लगता है कि तुम ली को बहुत अच्छी तरह से जानती हो। फिर हायन कहती है, मैं उनके साथ पाँच साल से रह रही हूँ तो ऐसी कोई चीज नहीं है जो मुझे ना पता हो। और मैडम मैं आपको एक सलाह देती हूँ, बेहतर होगा कि आप उन महिलाओं की तरह ना बने और ली को भड़काए ना, कौन जानता है कि किसी दिन। फिर किनलुआई कहती है, मेरे लिए बेहतर होगा कि मैं पुराने अपार्टमेंट चले जाऊँ, वहाँ मैं अकेले अच्छे से रह पाऊंगी। फिर हायन कहती है, मैडम आपका सारा सामान यहाँ पहले ही लाया जा चुका है। फिर किनलुआई कहती है, तो मेरा बेडरूम कौन सा है? फिर वो मन में कहती है, ली सच में बहुत ज्यादा तेज है। फिर हायन कहती है, मैडम सिंपल सी बात है कि आप मिस्टर ली के साथ बेडरूम शेयर करेंगी और आइए मेरे पीछे, मैं आपको वहाँ ले चलती हूँ। फिर किनलुआई कहती है, हाँ ठीक है। फिर किनलुआई हायन के पीछे चलने लगती है और फिर उससे कहती है, हाउसकीपर हायन आपको मिस्टर ली पसंद है, है ना? फिर हायन कहती है, तो क्या हुआ अगर मैं उन्हें पसंद करती हूँ तो? फिर किनलुआई उससे कहती है, मैं तुम्हें बताना भूल गई कि मेरी और ली के बीच में एक नकली शादी हुई है और मैं उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती और शायद मैं सिर्फ उसकी एक साल तक पत्नी रहूंगी या उससे भी कम। ये सुन हायन शॉक्ड हो जाती है और मन में कहती है, क्या उसका मतलब क्या है? अगर ली ने उसके साथ नकली शादी की है तो ली ने उसे अपने पुराने अपार्टमेंट रहने क्यों दिया? और इतना ही नहीं, उसने उसको अपने बेडरूम में भी रहने दे रहा है। और वहीं किनलुआई उससे कह रही होती है, मैं तुम्हारी कोई राइवल नहीं हूँ। फिर हायन उससे कहती है, मैं तुम्हारी बात पर कैसे भरोसा करूँ? फिर किनलुआई मन में कहती है, इस बात पर उसका विश्वास करना बहुत मुश्किल है, अगर ली उसे कहेगा तो ही वो विश्वास करेंगी। फिर सीन चेंज होता है और हमें नेक्स्ट डे की मॉर्निंग का समय दिखाया जाता है, जहां किनलुआई सोकर उठ जाती है और कहती है, मैं कहाँ हूँ? फिर वो मन में कहती है, अरे मैं तो भूल ही गई थी कि मैं ली के घर पर हूँ। फिर वो बाजू में देखकर मन में कहती है, वो जरूर कल पागल हो गया होगा और वो आदमी एक छोटे बच्चे की तरह है जो हर बात पर गुस्सा हो जाता है और जब वो गुस्सा होता है तो गायब हो जाता है। और गाइस इसके साथ एपिसोड नंबर 19 यहाँ एंड होता है। पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।